Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही नए लोन एप्लीकेशन के बारे में। पूरा रिव्यू करके आपको मैं दिखाऊंगा। अभी मैं आपको अपने फ़ोन के स्क्रीन पे लेके चलूंगा और पूरा रिव्यू करके आपको दिखाने वाला हूं। ये एक बहुत ही नया लोन एप्लीकेशन है जो कि NBFC registered एप्लीकेशन है। आपको देता है पूरा पाँच लाख रुपए तक का लोन बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स में। और गाइज NBFC registered एप्लीकेशन है। सो गाइज अगर आपको लोन चाहिए, एक जेन्युइन लोन एप्लीकेशन से लोन चाहिए, ठीक है, इंडियन लोन एप्लीकेशन से लोन चाहिए, वैसे तो ज़्यादातर लोन एप्लीकेशन इंडियन ही होते हैं, तो अगर आपको लोन चाहिए तो भाई आप ये वीडियो पूरा आखिरी तक देखना। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। गाइज मैं आपको बता दूं, लोन लेने से पहले कुछ बातों का जरूर ध्यान रखना। किसी भी एप्लीकेशन से अगर आप लोन लेते हो तो भाई उसका टाइम टू टाइम रिपेमेंट जरूर करना, नहीं तो आपका सिबिल स्कोर खराब होगा और उसके बाद गाइज आपके खिलाफ लीगल नोटिस भी निकल सकता है, क्योंकि ये सभी लोन एप्लीकेशन NBFC registered होती हैं, ठीक है। और गाइज जिस भी लोन एप्लीकेशन से आप लोन लेना, सही में कोई इमरजेंसी होगा तभी लोन के लिए अप्लाई करना, कहीं घूमने या फिर कहीं अपने पर्सनल यूज़ के लिए बिल्कुल भी लोन मत लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से मैं लेके चलता हूं आपको सीधे अपने फ़ोन के स्क्रीन पे और दिखाता हूं कौन सा है ये लोन एप्लीकेशन जहां से आपको मिलता है लोन। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइज आज के इस वीडियो में मैं इसी एप्लीकेशन का रिव्यू करके आपको दिखाने वाला हूँ। इस एप्लीकेशन का नाम है नीडी लोन, ठीक है दोस्तों, नीडी लोन इस एप्लीकेशन का नाम है। मतलब ये एप्लीकेशन नहीं है, ये एक वेबसाइट है, ठीक है, मतलब वेबसाइट है, एप्लीकेशन इसका भी नहीं लॉन्च हुआ है। आप चाहो तो इसका ऐप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड ऐप पे करके, ठीक है, डाउनलोड the app करके आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट पेपरलेस प्रोसेस है, इंस्टेंट अप्रूवल है। यहाँ पे आप देख सकते हो जस्ट 90 सेकेंड्स में आपको लोन मिल जाते हैं, ठीक है, hundred percent paperless instant approval, ठीक है। गाइस अब यहाँ पे हम देखते हैं, थोड़ा सा नीचे चलते हैं तो instant approval personal loan platform है ये, ठीक है। यहाँ पर नीचे चलेंगे तो गाइस ये तीन चार स्टेप में आपको लोन मिल जाता है, ठीक है, यही इसके पूरे स्टेप्स हैं, ठीक है। देख लीजिए, डाउनलोड करना है एप्लीकेशन को, फिल योर डॉक्यूमेंट्स करना है, ठीक है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी आपका आ जाएगा सेकंड्स के अंदर, उसके बाद आपको लोन मिल जाएगा। आपको पता लग जाएगा सेकंड्स के अंदर कि भैया आपकी कितनी एलिजिबिलिटी है, कितना आपको लोन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मिलेगा तो कितना मिलेगा, सब कुछ आपको पता लग जाएगा। अब यहाँ से हम इस एप्लीकेशन को पहले डाउनलोड करते हैं, आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। ओके सो गाइस बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन मुझे लगा, NBFC registered एप्लीकेशन है, कौन सी इसकी NBFC है सब कुछ अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, आपको मैं एप्लीकेशन ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है। सो गाइज यही है वो एप्लीकेशन, इसका नाम है नीडी लोन। जैसा कि मैं आपको पहले भी बताया, पाँच लाख रुपए तक का लोन आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हो। अब जितना भी आपका एलिजिबिलिटी रहेगा, मतलब जिस हिसाब का आपका सिबिल रहेगा उस हिसाब से आपको एलिजिबिलिटी इस एप्लीकेशन में देखने के लिए मिल जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि आपको पहले ही लाख, दो लाख, पाँच लाख, चार लाख मिल जाए, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको कम मिलेगा, जैसे जैसे आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपको ज़्यादा लोन देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे सबमिट इन्फॉर्मेशन करना है, ठीक है। रिसीव होगा लोन टर्म्स, आपको जब वो रिसीव हो जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा कितना आपका लोन वगैरह है, क्या चीज़ है। फिर विड्रॉल मनी यहाँ पे है, ठीक है। तीन स्टेप है, बस थ्री इजी स्टेप में आपको लोन मिल जाते हैं। अप्लाई आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे अपना नाम डालना, फादर नेम, ईमेल डिटेल्स, अपने घर का address, Aadhaar card, company name अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हो, डोट हो, रेफरेंस नंबर डालना पड़ेगा नाम के साथ। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप यहाँ से करेंगे हम इसको फिल करने के बाद, ठीक है। तो आप इसको फिल करके नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, जल्दी जल्दी से, ठीक है। और एक लोग को लोन मिला भी है इस एप्लीकेशन से, तो मैं वो भी आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके का लोन मिला है, कितने दिन के लिए मिला है, तो सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये देख सकते हो ये एप्लीकेशन था। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कितने का लोन मिला था, कैसा मिला था और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ठीक है। तो गाइस चलिए उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, साफ साफ इन एप्लीकेशन वालों ने यहाँ पे समझाया हुआ है कि किसी के बैंक अकाउंट में छः हज़ार रुपये का लोन डिसबर्स किया गया है, ठीक है। वो लोन अमाउंट है छः हज़ार का, जीरो डेज ओवर ड्यू है, मतलब ओवर ड्यू एक भी दिन नहीं हुआ है। ओवर ड्यू फाइन जीरो रुपये है और लेट फीस यहाँ पे पर डे एक सौ पाँच रुपये है। मतलब कि आप लोन लेके एक दिन भी नहीं चुकाते हो तो पर डे एक सौ पाँच रुपये भाई जोड़ते रहना, ठीक है। तो ये लोन एप्लीकेशन है गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो। और मैं एक सबसे ज़रूरी बात बता दूँ, ये लोन एप्लीकेशन अगर आप लाइफ में पहली बार अपने फ़ोन में डाउनलोड करते हो, इससे पहले कभी भी नहीं किए हो और लोन के लिए अप्लाई करते हो, तो आपको स्टार्टिंग में सिर्फ फोर्टीन डेज़ का, मतलब कि चौदह दिन का लोन मिलेगा। फिर आप जैसे जैसे लोन का ईएमआई भरते जाओगे, कंपनी को आपके ऊपर भरोसा होते जाएगा, आप लोन लेकर रिपेमेंट करते जाओगे, आपका लोन का जो है दिन बढ़ता रहेगा, ठीक है। टेन्योर भी बढ़ता रहेगा और लोन का समय भी बढ़ता रहेगा, ठीक है। और गाइज अगर आपको ज़्यादा लोन मिलेगा तो ज़्यादा दिन का भी समय मिल सकता है, कम लोन मिलेगा तो कम दिन का तो समय मिलेगा ही, ठीक है। तो ये सिर्फ चौदह दिन के लिए लोन एप्लीकेशन लोन देता है। ये एक NBFC registered एप्लीकेशन है, इसकी NBFC का नाम है आजीविका फाइनेंस लिमिटेड, ठीक है। आजीविका फाइनेंस लिमिटेड इसकी NBFC का नाम है। तो गाइज स्टार्टिंग में आपको सिर्फ चौदह दिन का लोन मिलेगा। अगर लोन लोगे तो भाई अपनी मर्जी से लेना, मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोन ले ही लो। अगर आपको लोन चाहिए तो भैया अपने मर्जी से लेना, मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन पर्पज़ से ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। मेरा कोई भी ऐसा उद्देश्य नहीं है कि मैं आप लोग को लोन दिला के फंसा दूँ, मैं सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। अगर आपको लोन लेना है तो अपने मर्जी से लेना, पूरा इस एप्लीकेशन का वेबसाइट वगैरह सब कुछ, टर्म्स एंड कंडीशन सब कुछ पढ़ के लेना। मैं इसीलिए बस ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप कभी किसी फर्जी लोन एप्लीकेशन के चक्कर में ना पड़ जाओ। फर्जी ये नहीं है, आजीविका फाइनेंस लिमिटेड इसकी NBFC है, ठीक है, आजीविका फाइनेंस लिमिटेड। तो ये रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। बाकी ये सिर्फ चौदह दिन का स्टार्टिंग में लोन देगा, जैसे जैसे आप लोन लेके चुकाते जाओगे आपका समय बढ़ता जाएगा लोन का, ठीक है। तो गाइज आप इस एप्लीकेशन से लोन के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हो। बाकी मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे देख लो पेंडिंग है, यहाँ पे your loan application has been submitted For approval we will notify status within twenty four and forty eight hours, ठीक है। मतलब कि ऐसे आप भी लोन का फॉर्म भर के जब सबमिट करोगे तो पेंडिंग हो जाएगा और 24 घंटे से लेके 48 घंटा लगेगा आपको लोन डिसबर्स करने में, ठीक है। मतलब गाइज कभी-कभी लोग रात को कर देते हैं, ठीक है, लोन के लिए अप्लाई, तो वो तो वर्किंग आवर्स होते नहीं है, तो उसमें तो काम होगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पे 24 से 48 घंटा दिया गया है। लेकिन लोन आप जब भी अपना फॉर्म सबमिट करोगे, अगर दिन में कर रहे हो, सुबेरे कर रहे हो, दोपहर में कर रहे हो या फिर शाम वगैरह को कर रहे हो, तो गाइज़ आपका तीन घंटे के अंदर अंदर पैसा डिसबर्स कर दिया जाता है। लेकिन अब आप 10 बजे रात को, 12 बजे रात को अप्लाई करोगे तो वो तो टाइम तो लगेगा ही, ठीक है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे पैसा ऐसे ही डिसबर्स किया जाएगा। स्टार्टिंग में मैं फिर बोल रहा हूँ सिर्फ चौदह दिन का समय मिलेगा आपको। मैं बता देता हूँ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो गाइज़ अगर आप एक सैलरीड हो तो यहाँ पे आपको तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट, तीन महीने का सैलरी स्लिप अपना हो सकता है। यहाँ पे अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट वगैरह नहीं है तो आपसे आपका जो आपके ड्यूटी का कार्ड होता है, ठीक है, मतलब जो आपका एम्प्लॉय कार्ड होता है वो मांगा जाए, ठीक है, आई कार्ड वगैरह, ठीक है, या तो वो मांगा जाएगा या तो गाइज आपसे मांगा जाएगा फिर कोई आपका ऑफर लेटर वगैरह होगा तो वो मांगा जाएगा। अगर आप एक सैलरीड हो तो। अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉई हो तो आपसे आईटीआर मांगा जाएगा एक साल का, ठीक है, बैंक स्टेटमेंट मांगा जाएगा और बिजनेस प्रूफ मांगा जाएगा, उसके बाद आपको लोन मिल जाएगा, ठीक है। तो गाइज सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉय दोनों को ये एप्लीकेशन लोन देता है, लेकिन स्टार्टिंग में सिर्फ चौदह दिन का देगा। अगर चुका सकते हो तो लोन लेना, अगर नहीं चुका सकते हो तो बिल्कुल भी लोन मत लेना। जैसे जैसे आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लोन अमाउंट बढ़ता जाएगा और टेन्योर भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। और गाइज एक सबसे ज़रूरी बात मैं आपको बता दूं कि कोई भी लोन एप्लीकेशन या फिर ये लोन एप्लीकेशन भी अगर आपको लोन देने से पहले प्रोसेसिंग फीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पे एक भी रुपया मांगे तो बिल्कुल मत देना, ठीक है। अगर बिना पैसा लिए आपसे लोन देता है तो आप ले सकते हो। बाकी यही था आज के इस वीडियो में गाइज। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में। जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।